बगवान शीव जी के 12 प्रमुक जोतिर लिंगों में से चोते स्थान पर ओमकारिश्वर जोतिर लिंग मंदिर मद्यप्रदेश के खंडवा जिले में नर्मदा नदी के बीच मानदाता द्वीप पर स्थित है यहाँ पर नर्मदा नदी दो भागों में बढ़कर मानदाता द्वीप का निर्मान करती है यह द्वीप करीब चार किलोमेटर लंबा और दो किलोमेटर चोड़ा है यह द्वीप उपर से ओमाकार का दिखाई पड़ता है इसी वज़े से इस जगे को ओमकारिश्वर के नाम से जाना जाता है और इस मंदिर में जोतिरलिंग है वो यहाँ पर पंचमुकी रूप में स्तापित है और माना जाता है कि यहाँ पर 33 करोड देवी देवताओं का वास है मान्यता अनुसा इश्वाकुवंस के राजा मानदाता ने यहाँ कठोर तपश्या की थी तब भगवान शीव ने उन्हें आशिरवात दिया और यहाँ प्रकट हुए तब इससे यहाँ भगवान शीव ओमकारिश्वर के रूप में विराजमान है ओमकारिश्वर शिवलिंग दो बागों में बटा हुआ है सबसे पहला ओमकारिश्वर और दूसरा ममलेश्वर शिवलिंग है लेकिन दोनों शिवलिंगों को एक ही शिवलिंग के रूप में माना जाता है अगर आप भी यहाँ पर आने की प्लैनिंग कर रहे हैं और ओमकारिश्वर जोतिर लिंग के दर्शन करना चाते हैं तो इस वीडियो को एंट तक सरूर देखना इस वीडियो में आपको ओमकारिश्वर के बारे में complete information और useful tips मिलने वाली है जैसे की आप यहां पर कैसे आए, रुकने और खानी पीने की क्या व्यवस्ता रहेगी, होटल के क्या prices रहेंगे, यहां पर गुमने फिरने के क्या क्या options रहेंगे, बोटिंग के charges क्या रहेंगे यहां पर आने के लिए कितने दिन का टूर प्लैन करना चाहिए, टोटल बजट कितना आएगा यहां का और मंदिर में आप जोतिर लिंग के दर्शन कैसे कर सकते हैं साथी यहां पे आपको और कौन से मंदिरों में दर्शन करने चाहिए तो यह सारी इंफोर्मेशन आपको आज के इस वीडियो में मिलेगी चैनल पर आप पहली बार आएए हैं तो चैनल को सब्सक्राईब करके बेल आइकन को प्रेस करके ओल पे सेट कर लीजिए तो चलिए ओमकारिश्वर जोतिर लिंग की यातरा शुरू करते हैं ओमकारेश्वर तक आप बाई बस बाई ट्रेन बाई फ्लाइट आ सकते हैं यहाँ पर बाई ट्रेन आने के लिए ओमकारेश्वर के नियरेस्ट रेल्वे स्टेशन खंडवा और इंदोर है खंडवा रेल्वे स्टेशन से ओमकारेश्वर 75 किलोमेटर के डिस्टेंस पर है खं उज्जेन में महाकालेश्वर जोतिरलिंग के दर्शन करने के बाद ओमकारिश्वर आते हैं तो उज्जेन बस स्टेंड से आपको सुबह के साथ से आठ बजे के बीच में बस मिल जाती है। और इंदोर से बस के चार्जेस डेड़ सो से दो सो रुपय तक रहते हैं और प्राइवेट टेक्सी के चार्जेस तकरीबन पचीस सो से तीन हजार के बीच में रहेंगे। अलावा अगर आप अपने परसनल वेहिकल से आना चाहते हैं तो बड़ी ही आसानी से यहां तक आ सकते हैं। और उज्जेन से ओमकारेश्वर रोड की कंडिशन भी काफी अच्ची है। काफी लोग उज्जेन में एक दिन का ट्रिप प्लान करते हैं। उज्जेन और इंदोर से एक दिन के लिए बस मिल जाती है। जिसमें बस आपको सुबह लेकर जाती है और शाम को वापस छोड़ देती है। और अगर आप इन केस यहाँ पर रुखना चाते हैं तो ओमकारेश्वर पहुचने के बाद यहाँ पर स्टे करने के लिए आपको प्राइवेट होटेल, गेस्ट हाउस, धरमशालाई मिल जाती है। जिनमें आप सस्ते में स्टे ले सकते हैं। यहाँ पर धरमशाला के फेर तीन सो से पान सो रुपे है। जा सकते हैं जिसके लिए आपको शेरिंग बोट का 50 रुपीज चार्ज देना होता है। बोट आपको सिर्फ नदी पार करवाएगी और घाट के किनारे छोड़ देगी। सेकंड ओप्शन है आप यहाँ से होकर इस ब्रीज को क्रोस करके मंदिर तक महोच जाएंगे। अब नर्मदा नदी के ब्रह्मापुरी घाट पर आप स्नान करके दर्शनों के लिए लाइन में लग जाईए। श्री ओमकारिश्वर मंदिर पांच मंजिला है। आप दर्शनों के लिए आए तो पूजा समगरी ना खरीदे। मंदिर में दर्शन करने का समय सुबह पांच बजे से रात के नो बजे तक रहता है। अगर आप यहाँ पर पीक सीजन यानी श्रावन मास के दोरान आ रहे हैं तो आपको यहाँ पर श्रद्दा लोगों की काफी ज़्यादा भीड देखने को मिल सकती है। और दर्शन करने के लिए आपको करीब 4-5 घंटे लाइन में लगकर इंतजार करना पड़ सकता है। वैसे बाकी टाइम में यहाँ लोगों की इतनी ज़्यादा भीड नहीं रहती है। तो 20-30 मिनिट में आपके दर्शन आसानी से हो जाते हैं। ओमकारिश्वर यात्रा पे जो कोई भी आता है वो एक बार यहाँ पर बोटिंग जरूर करता है। ओमकारिश्वर के सबी घाटों से आपको बोट मिल जाती है। शेरिंग बेस पर अगर आप बोटिंग करते हैं तो आपको 4-5 पॉइंट दिखाए जाते हैं। जिन में कावेरी और नर्मता संगम, ओमकारिश्वर मंदिर, ओमकारिश्वर डैम और ब्रह्मापुरी घाट शामिल है। और बोटिंग के लिए आपसे पर परसन 100-200 रुपे का चार्ज लिया जाता है। जिसमें आप ओमकार परिक्रमा भी कर पाएंगे। अगर आप पूरी बोट बुक करते हैं तो 2000 रुपे आपको देने होंगे। मैं सजेश्ट करूँगा कि आप यहाँ पर जब भी आये बोटिंग का एक्स्परियेंस जरूर ले। बोट के थुरू आपको बहुत ही सुंदर मेस्मराइजिंग वीव देखने को मिलेंगे। श्री गजानन महाराज संस्थान शेगाउं की ओर से ओमकारिश्वर में आने वाले श्रदालूओ के लिए विशाल भक्त निवास बनाया गया है। यहाँ पर आपको साड़े तीन सो से लेकर साड़े नो सो रुपय तक AC, non AC, air cooler, तीनो टाइप्स के 2, 3, 4 beds के family rooms मिल जाते हैं। और सिंगल परसन के लिए अलग से डोर्मेटरी की सुईदा भी उपलब्ध है, जिसमें आप 60 रुपय का चार्ज देकर यहाँ पर stay ले सकते हैं। साथी इस भक्तिनिवास में प्रसादाले भी बना हुआ है, प्रसादाले में आप breakfast से लेकर lunch dinner भी कर सकते हैं। 10 रुपय से लेकर 20 रुपय में आप यहाँ breakfast कर पाएंगे और खाना खाने के लिए 40 से 50 रुपय में आपको थाली की सुईदा मिल जाती है। वैसे भक्तिनिवास के outside भी आपको बहुत सारे restaurants मिल जाते हैं, वहाँ से भी आप खाना खा सकते हैं और fast food इंजोई कर सकते हैं। ओमकारिश्वर जोतिरलिंग प्रकरती में विभाजित है। ओमकारिश्वर जोतिरलिंग का आदा भाग ओमकारिश्वर में और दूसरा आदा भाग ममलेश्वर में स्तित है। संपूर्न जोतिरलिंग दर्शन के लिए आपका इन दोनों मंदिरों में जाना अनिवारिय है। माना जाता है कि अगर आपने ओमकारिश्वर मंदिर में दर्शन कर लिये और श्री ममलेश्वर जी के दर्शन नहीं किये तो ये यात्रा आपकी अदूरी मानी जाएगी इसलिए ओमकारिश्वर जी के दर्शन हो जाने के बाद आप ममलेश्वर मंदिर में आकर दर्शन करें तबी ये यात्रा आपकी सफल मानी जाएगी दर्शन हो जाने के बाद जब आप नीचे आएंगे तब आप पहुँच जाएंगे गोमुक गाट पर यहाँ पर गोमुक से निरंतर रूप से पवित्र जल्दारा भैती रहती है आप गोमुक से पानी भर कर अपने घर के लिए भी ले जा सकते हैं जब आप नाइट में ओमकारिश्वर ब्रिज पर आते हैं तो यहाँ से नाइट का वीव बेहदी खास दिखाई देता है यहाँ पर आप ओमकारिश्वर का नाइट वीव भी इंजोई कर पाएंगे और आपको यहाँ बहुत ही शांती मिलेगी ठंडी ठंडी हावाव के साथ कुछ टाइम आप यहाँ पर बढ़िया से स्पेंड कर पाओगे अगर आप पैदल नर्मदा नदी परिकर्मा करना चाते है तो आपको 7-8 किलोमिटर पैदल चलना पड़ेगा और परिकर्मा तै करने में 1.5-2 गंटे का टाइम लग सकता है इस परिकर्मा में आपको बहुत सारे मंदिरों के दर्शन होंगे जिन में से चलते चलते आपको विशाल सिव प्रतीमा के दर्शन होंगे ये प्रतीमा 90 फिट की है गोरी सोमनात मंदिर के दर्शन होंगे इस मंदिर में 6.5 फिट उचा शिवलिंग स्तापित है यहाँ पर हनुमान जी लेट कर विश्राम करने की मुद्रा में है नर्मदा कावेरी संगम के भी दर्शन होंगे यहाँ पर नर्मदा नदी कावेरी नदी के साथ मिल जाती है और आखिर में शिरी शिद्धनात मंदिर के दर्शन होंगे ये मंदिर भगवान शिव जी को समर्पित है इन सभी मंदिरों में दर्शन कर आप परीक्रमा पूर्ण कर लेंगे और वापस से जूलापुल तक पहुंच जाएंगे दोस्तो लाष्ट में टोटल बजट की बात करें तो दो दिन के इस ट्रिप में पचीस सो से तीन हजार तक आपका ओमकारिश्वर घुमने का खर्च आ सकता है ये आपके ट्रेवल मोड के अकोडिंग कम ज्यादा भी हो सकता है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की ओमकारिश्वर जोतिर लिंग दर्चन की यात्रा आई होप आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छा लागा हो तो प्लीज लाइक जरूर कर दीजिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए साथी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करे और इस वीडियो की रिगाइडिंग आपकी जो भी क्यूरी है आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं टेक केर बाई बाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्स पर वाचिंग